नमस्ते, Radhe Radhe, hello everyone, welcome to our channel Bioverse the universe of biology. तो जैसा कि आप सबको पता है कि मैं आपको BSc 6th semester का, अ, पे, जो मॉडल पेपर है वो बता रही हूँ, अ, बॉटनी का, ठीक है। तो इसके पहले मैंने बॉटनी का जो पेपर आपका सेकंड था, ठीक है, सेकंड में ecology एंड एनवायरनमेंट पेपर के नाम थे आपके उसमें। तो कुछ बच्चों ने कहा कि हमारे पेपर, अ, कैसे हो रहे हैं रिटर्न वाले, तो मैंने सोचा कि उन्हें रिटर्न बेस्ड पे उनको आंसर क्वेश्चन बता दिया जाए, अ, ताकि उनको भी एक आइडिया लगे कि हमारे क्वेश्चन किस तरीके से पूछे जाएंगे, ठीक है। सेम प्रोसेस मैं एमसीक्यू बेस्ड वालों के लिए भी कर रही हूँ, उनके भी, उन्हें भी एमसीक्यू के क्वेश्चन करा रही हूँ। आज जो हम पेपर डिस्कस करने वाले हैं वो आपका होने वाला है short, uh, short answer type question मैं बताऊंगी। अ, टॉप 35 क्वेश्चंस हैं और ये आपका पेपर फर्स्ट होने वाला है बॉटनी का, जिसमें आप cytogenetics, plantbreeding and nanotechnology के बारे में पढ़ना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। लेकिन स्टार्ट करने से पहले आपसे एक हम्बल रिक्वेस्ट है कि अगर आप वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दें। वीडियोस पे कमेंट जरूर करें जो भी आप सोचते हैं, जो भी आपको प्रॉब्लम होती है, ताकि हम उसको रिजॉल्व करने की कोशिश करें। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला, अ, शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन है। अ, ये आपका कई तरीके से पूछ सकता है। इस, इस क्वेश्चन को पूछने का तरीका कई हो सकता है, आपसे 100 वर्ड में पूछ सकता है, 200 वर्ड में पूछ सकता है या 500 वर्ड में इस तरीके का क्वेश्चन पूछ सकते हैं, ठीक है। तो अगर आप थोड़ा सा बड़ा आंसर, अ, का एक क्राइटेरिया बनाते हैं तो आपके दिमाग में एक आइडिया रहेगा कि मुझे 100 वर्ड्स में इसकी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें ही, अ, लिखनी है, ठीक है। अब 100 वर्ड में आप 500 वर्ड तो लिख के आ नहीं जाएंगे, तो एक अपने आप में क्राइटेरिया भी बना लीजिए कि किस तरीके से लिखना है, क्योंकि ये चीज़ आपको आगे बहुत हेल्प करेगी। अगर आपकी राइटिंग स्किल अच्छी है और आप आईएएस वगैरह की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो उसमें बहुत ज़्यादा हेल्प मिलती है, क्योंकि वहाँ पे भी रिटन टेस्ट, रिटन एग्जाम्स होते हैं आपके मेंस में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन आपका पूछा गया है सेल वॉल। अ, सेल वॉल क्या होता है, इसकी आप डेफिनेशन बताएंगे। प्लांट में पाया जाता है, कितने टाइप का होता है, प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्सरी, किस चीज से मिलकर बना होता है, हेमीसेलुलोज, पेक्टिन, सेलुलोज, ये सारी बातें आप इसमें मेंशन करेंगे। और इसका एक आउटर कवरिंग दिखा देंगे कि मान लीजिए कोई आपका सेल है तो, अ, क्या पाई जाती है, इधर आपकी क्या पाई जाती है, ये सेल वॉल पाई जाती है, ठीक है, सेल वॉल, ये आपकी सेल वॉल होती है। तो इस तरीके का रिप्रेजेंटेशन आप दिखा सकते हैं। अगर हम मूव करें आगे की तरफ तो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि सेल सिग्नलिंग क्या होता है। अब सेल सिग्नलिंग मैंने आपको बहुत डिटेल में पढ़ाया है कि सेल सिग्नलिंग क्या होता है, कम्युनिकेशन का काम सेल सिग्नलिंग के द्वारा होता है, किस तरीके से कम्युनिकेशन होता है, आ, ये दो तरीके के हो सकते हैं, ठीक है, एक्स्ट्रा सेलुलर, इंट्रा सेलुलर, उस पर भी मैंने चर्चा की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका पेरोक्सिसोम से पूछा गया है, पेरोक्सिसोम्स क्या होता है, इसकी डेफिनेशन, कहाँ पाया जाता है, वर्क क्या होता है, फंक्शन क्या होता है, ये सारी चीजें आप मेंशन करेंगे। उसके बाद आपका, अ, एक क्वेश्चन आता है कैरियोटाइप एंड रेडियोग्राम। तो दोनों में डिफरेंस कभी-कभी पूछ लेता है कि कैरियोटाइप और रेडियोग्राम में क्या डिफरेंस होता है, ये भी मैंने आपको डिटेल में पढ़ाया है। फिर आपसे पूछ सकता है कि numerical aberration in chromosome number, ठीक है, नंबर के बेसिस पे क्रोमोसोम में कौन-कौन से एबिरेशन पाए जाते हैं, जो आपने प्लॉइडी पढ़ी है, मोनोप्लॉइडी, एन्यूप्लॉइडी, हैप्लॉइडी, ठीक है। बेसिकली इसमें वही चीजें लिखनी है। अब यहाँ आपको मोनोप्लॉइडी भी पूछ सकता है, हैप्लॉइडी भी पूछ सकता है, या न्यूमेरिकल एबरेशन इन क्रोमोसोम पूछ सकता है, ठीक है। तो इस ये आपको पता होना चाहिए, क्वेश्चन किसी भी नाम से पूछ सकता है। देन आपका सेल साइकिल नेक्स्ट टॉपिक है। अब सेल साइकिल की बात करें तो सेल साइकिल में आप सोचेंगे इतना वास्ट है तो इसमें क्या क्या लिखें, ठीक है। तो सेल साइकिल में आप बेसिकली इसका डेफिनेशन बता दीजिए कि सेल साइकिल क्या होता है, क्या रिप्रेजेंटेशन है, और इसके फेजेस के बारे में कि इसमें बेसिकली दो फेज होते हैं, इंटरफेज, एम फेज, ठीक है। इंटरफेज क्या होता है, कौन कौन से उसमें phases, S one G two, G one G two S, ठीक है। और एम फेज में बता दीजिए कि उसके पी मैट, अ, होते हैं, फिर प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज, टीलोफेज, ठीक है, चार उसके फेज बता दीजिए और उनके थो-, बारे में थोड़ा थोड़ा बता दीजिए। और दो प्रोसेस और होता है, साइटोकाइनेसिस एंड कैरियोकाइनेसिस, उसे बता दीजिए। अगर एक शॉर्ट में पूछा जा रहा है, लॉन्ग में लिखने का तो आप कुछ भी लिख सकते हैं। देन रेगुलेशन ऑफ साइकिल, अ, क्या cell cycle, cyclin C D K, अ, साइकिल मैंने बहुत अच्छे से पढ़ाया आपको, साइक्लिन सी डी के के बारे में किस तरीके से रेगुलेशन होता है। नेक्स्ट आपका लिंकेज पूछ सकता है, तो लिंकेज किसने दिया था, टी एच मॉर्गन ने दिया था, ठीक है। ये आपका क्या है, डेरिवेशन है, सॉरी डेविएशन है, किसका डेविएशन है आपके मेंडल्स थियरी का, ठीक है। मेंडल साहब की थियरी का डेविएशन है, उनके रूल्स को फॉलो नहीं करता है। अ, फिर आप इसके किस तरीके से होता है इसको बता सकते हैं। क्रॉसिंग ओवर क्या होता है इसे यहाँ पे आपको लिखना रहेगा। जीन इंटरेक्शन, ठीक है, इंटरेक्शन जीन में किस तरीके से होता है इसके बारे में। देन आपका एपिस्टेसिस, जिसे कि आप मास्किंग ऑफ जीन के नाम से भी जानते हैं। प्लियोट्रॉपी क्या होता है इसके बारे में। साइटोप्लाज्मिक इनहेरिटेंस, अब आप वो सोच रहे होंगे कि, अ, बच्चों के दिमाग में क्वेश्चन आएगा, मैम हमने तो साइटोप्लाज्मिक इनहेरिटेंस का नाम देखा नहीं कहीं सिलेबस में। तो भैया ये extra nuclear chromosome, extra chromosomal inheritance है, क्रोमोसोम के अलावा जो इनहेरिटेंस होता है उसके बारे में, जो कि आपका साइटोप्लाज्मिक इनहेरिटेंस भी कहलाता है, यूनिपेरेंटल इनहेरिटेंस भी कहलाता है, ठीक है। माइटोकॉन्ड्रिया और क्लोरोप्लास्ट का इनहेरिटेंस इसमें होता है। नेक्स्ट है आपका क्लोनल, क्लोनल सिलेक्शन क्या होता है, ठीक है, क्लोन्स का सिलेक्शन किस तरीके से होता है। हाइब्रिडाइजेशन क्या होता है, हेटेरोसिस क्या होती है, पैथोजेनिक डिजीज, पैथोजन से होने वाले डिजीज कौन-कौन से हैं उनके बारे में। मीजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी, अब ये मीजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी आप सोच रहे होंगे हम इसमें क्या लिखें। अगर आपसे मीजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी पूछ लेता तो आप इसमें मीन, मीडियन और मोड तीनों चीज़ों के बारे में बताएंगे, या अलग-अलग मीन दे के आपसे पूछ सकता है, मोड देकर पूछ सकता है, मीडियन दे के पूछ सकता है, ठीक है। स्टैटिस्टिक्स का या बायोस्टैटिस्टिक्स का यूज क्या है, सैम्पलिंग क्या होती है, रैंडम एंड पॉपुलेशन सैम्पलिंग दो तरीके की पाई जाती है, रैंडम एंड पॉपुलेशन सैम्पलिंग ये क्या होती है इसके बारे में, ठीक है। नेक्स्ट आपका स्टैंडर्ड डेविएशन क्या होता है, स्टैंडर्ड डेविएशन को एस डी के नाम से भी दे सकता है। स्टैंडर्ड एरर क्या होता है, अब ये स्टैंडर्ड एरर दे सकता है या स्टैंडर्ड एरर ऑफ मीन दे सकता है।
दोनों चीज़ें आपकी सेम होंगी। एम एस एक्सेल क्या होता है, कंप्यूटर का क्वेश्चन हो गया। सेल कल्चर क्या होता है, ऑर्गेनोजेनेसिस मतलब फॉर्मेशन ऑफ ऑर्गन कैसे होता है, इसके बारे में आपने इसको डेवलपमेंटल बायोलॉजी में भी पढ़ा होगा, जूलॉजी में, ठीक है। सोमेटिक हाइब्रिडाइजेशन क्या होता है इसके बारे में, मॉर्फोजेनेसिस क्या होता है इसके बारे में, ग्रोथ, आपका ग्रोथ वगैरह कैसे होता है, ठीक है। मैग्नेटोसोम्स ये आपके नैनो टेक्नोलॉजी से आ जाता है। एडवांटेज क्या होता है नैनो टेक्नोलॉजी का, नैनो पार्टिकल्स की सिंथेसिस कैसे होती है, ठीक है। थ्री डी प्रिंटिंग क्या होते हैं, ठीक है। ए आई क्या है, ये ए आई दे सकता है या आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ये दे सकता है, ठीक है। ये आपसे डायरेक्ट ए आई भी देकर पूछ सकता है। आईओटी सेंसर क्या होते हैं, इंटरनेट ऑफ थिंग्स के नाम से जानते हैं आईओटी को। एप्लीकेशन क्या है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का प्लांट science में। एजुकेशनल सॉफ्टवेयर कौन कौन से होते हैं, तीन सॉफ्टवेयर आपके हैं एजुकेशनल, आपके सिलेबस में उन तीनों को आपको फुल फॉर्म अच्छे से याद होना चाहिए, थोड़ा सा डिटेल उसके बारे में पढ़ लीजिएगा। Google Scholar, what is Google Scholar, Google Scholar क्या है, एप्लीकेशन क्या है, गूगल स्कॉलर से आप सर्च करते हैं आर्टिकल्स वगैरह। एप्लीकेशन क्या है आईओटी का एंड्रॉयड फोन्स डेवलपमेंट में। यूज़ क्या है आईसीटी का, आईसीटी का फुल फॉर्म आप सब मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए क्या होता है। नैनो फर्टिलाइजर्स क्या होते हैं। तो ये टॉप 35 क्वेश्चंस मैंने आपको आपके चैप्टर वन टू एट लेके आपको बॉटनी का पेपर फर्स्ट का जितने भी चैप्टर में पॉसिबिलिटी थी क्वेश्चन के आने की वो मैंने बता दी है। अगर आप इतने भी क्वेश्चन करके जाते हैं तो आपके लिए मोर देन इनफ है, आपके अच्छे नंबर आ जाएंगे, आपको इनका नॉलेज भी हो जाएगा। चलिए तब तक के लिए पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए। Thank you everyone.